कांग्रेस में अध्यक्ष पद के लिए मतदान सुबह 10 बजे से जारी है, तीन बज चुके हैं और एक घंटे का वक्त अभी बाकी है जो मतदान होना है। लगभग 90 प्रतिशत मतदान UTTAR PRADESH के लोगों ने, मतदाताओं ने किया है। बात करेंगे दीपक सिंह मतदान करके निकले हैं, MLC रहे हैं कांग्रेस से। आ, सर, क्या माहौल नज़र आ रहा है, कैसा सिनेरियो है? बड़े आरोप लग रहे हैं कि जिसके ऊपर राहुल का और सोनिया का हाथ होता है वही अध्यक्ष बनता है, इस तरह की बातें बीजेपी की तरफ से आई हैं निकल के।
मुझे लगता है जिन्होंने आरोप लगाए हैं उन्हें पहले अपने प्रत्याशी से बात करनी चाहिए। उनके प्रत्याशी ने कहा है कि गांधी परिवार का कांग्रेस पार्टी के प्रति जो योगदान रहा है उसे न देश न पार्टी कभी नकार सकती है। रही मतदान की बात, तो आप देखिए जिस तरह से पंचायतों में चुनाव होते हैं, विधानसभा लोकसभा में चुनाव होते हैं, ऐसे चुनाव सिर्फ और सिर्फ दुनिया के सबसे खूबसूरत लोकतंत्र भारत में और कांग्रेस पार्टी में संभव है और कहीं संभव नहीं है। तो मुझे लगता है कितने बड़े चुनाव में छोटी-छोटी बातों को बिना महत्व दिए इस बात पे चर्चा होनी चाहिए कि इस खूबसूरत लोकतंत्र की सबसे खूबसूरत पार्टी कैसे अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष चुनती है और देश की पार्टियां उनके अध्यक्ष कब बन जाते हैं और अध्यक्ष कब हट जाते हैं वो पता नहीं चलता। अलग क्या बात है, कभी-कभी कुछ पार्टियों के राष्ट्रीय अध्यक्ष धक्का खाते जरूर दिखाई पड़ जाते हैं।
एक ये बात सुनने में आ रही है कि शशि थरूर जी जब कल आए थे तो वो कह गए हैं कि यहाँ पे कुछ लोग नेतागिरी कर रहे हैं, <coughs> भ्रामक खबरें फैला रहे हैं, जबकि ऐसी कोई बात नहीं हुई कि किसी का समर्थन गांधी परिवार ने किया हो, लेकिन यहाँ भ्रामक खबरें जो है वो फैलाई जा रही हैं।
देखिए, यहाँ पर जितने लोग आपको दिख रहे हैं या जिन डेलीगेटों ने वोट किया है वो सब के सब नेता हैं। तो नेतागिरी करना स्वाभाविक प्रक्रिया है, नेतागिरी करने के लिए ही राजनीति में आए हैं। हमारे कांग्रेस पार्टी के एक राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, उन्हें तो लोग नेताजी कहते ही थे। तो आ, मुझे लगता है ये चीज़ों का मतलब नहीं, मतलब इस तरह का है कि कांग्रेस जैसी पार्टी जो लोकतंत्र पे भरोसा करती है, अगर अनअपोज चुनाव नहीं हुए तो चुनाव कराती है। कुछ पार्टियां सीखें और सीख के उनका अनुसरण करें, जिस तरह से वो लोकतंत्र की हत्या कर रही हैं सरकार में रह के, कम से कम सबक मिलेगी उनको इससे।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना दीपक सिंह को, कांग्रेस के MLC रहे हैं और कांग्रेस में लंबे समय से राजनीति कर रहे हैं। इन्होंने यही कहना है कि दूसरे दलों के लोगों को इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि शायद कांग्रेस जैसा लोकतंत्र कहीं नहीं है। कैमरामैन आशीष के साथ सीमा नकवी, BHARat SAMACHar, लखनऊ।